हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक तो मैं चैनल, तो तुड़े इन दिस वीडियो, वेल लर्न अबाउट दे सिग्निफिकेंट्स अफ प्रोटो कॉड़ेट्स जो फ्रेंड्स जो फाइलम कॉड़ेटा है उसको हमने टू ग्रूप्स में डिवाइड किया था एक तो है प्रोटो कॉड़ेट्स and second is यू कॉड़ेटा, प्रोटो कॉड़ेटा में कौन-कौन सी सब फाइलम आते हैं हैमी कॉड़ेटा, यूरो कॉड़ेटा and सिफैलो कॉड़ेटा जिन तीनों के बारे में ही हमने अल्रेडी पढ़ लिया है मैंने ये तीनों सब फाइलम्स की classification, characteristics, type study में हमने हटबैनिया पढ़ा था that belongs to the सब फाइलम, यूरो कॉड़ेटा तो फ्रेंट्स हमने ये सारा अल्रेडी ही पढ़ लिया है और ये तीनों सब फाइलम्स को मिला करके हमने क्या ग्रूप बनाया प्रोटो कॉड़ेट तो अगर हम सारे ही इन तीनों सब फाइलम्स की बात करते हैं सारे इटमीस प्रोटो कॉडेट्स की जब हम बात करते हैं तो इनकी भी एक significance है economic as well as phylogenetic phylogenetic means क्या होता है evolutionary development time to time जो evolution हो रहा है species में organisms में उसकी उससे related जो development के according जो इसकी significance है जो importance है वो हमें इस वीडियो में पढ़ना है so the protocolates are little economically important but they have great phylogenetic significance to the zoologist so जितने भी protocolates है वो economically तो बहुत थोड़े सी it means little economically important है but उनकी phylogenetic significance बहुत जादा है to the zoologist तो जितने भी zoologist है जो zoology it means इन सबसे animals से related जो study करते हैं उनके लिए phylogenetic significance बहुत जादा important रखती है क्योंकि किसी भी एक organism की phylogenetic जो significance है उसके बारे में उसके introduction I mean उसके information अगर हमें पता हो तो हम उससे related दूसरे organisms की कितनों के बारे में study कर सकते हैं तो first तो इनकी आती है they show great affinities जो protocodate से बहुत सारी affinities great affinities show करते हैं इस बहुत सारी similarities show करते हैं जो protocodate होते हैं उनके बहुत सारे दुसरे organisms के साथ भी क्या होती है similarities ये show करते हैं similar होते हैं दुसरे organism से like vertebrates से ही obviously इनकी इसले ही तो हमने उनको इन सारे सब फाइलम को एक ही फाइलम की अंडर में रखा है that is a chordata then they retain three basic chordate features अब इन सब में three basic chordate features होते हैं तो friends यह हमें पता होना चीह है आपको कोई पी पूछे कि chordata हम किसी भी औरगानिसम को chordata phylum में कैसे रखेंगे तो इसकी three basic features क्या एक तो noto chord that the most important hollow dorsal nerve chord second and third is pharyngeal gill slits जो pharynx में gill slits present होते stigmata okay throughout life उसे यही क्या है यह three basic chordate features है जो किस में होते proto chordates में होते हैं now they are considered most primitive and borderline chordates closer to the ancestors which gave rise to the final and the largest group of chordates the vertebrates then यह जो होते हैं यह friends अगर हम बात करते हैं सारे chordata phylum के सबसे most primitive chordates की तो वह कौन है अब्वियस्ली प्रोटो chordates है प्रोटो कॉड़ेट्स ही इस अर्थ पर सबसे पुराने सबसे प्रिमिटिव कॉड़ेट्स हैं जो आज भी प्रेजेंट है बॉर्डर लाइन इट मीज जहां से chordates स्टार्ट होते हैं उस बॉर्डर लाइन पर प्रेजेंट करते हैं यह इतने प्रिमिटिव हैं chordates कॉड़ेट्स प्रोटो कॉड़ेट्स जो उनके एंसिस्टर्स क्लोजर तो दे एंसिस्टर्स विच गेव राइस टू थी फाइनल और इनहीं की एंसिस्टर्स जो होंगे यही और्गैनिजम से जो इवालूशन करके इनहीं क्या हुआ जिनमें इवालूशन हुआ होगा और इवालूशन के अकॉर्डिंग न्यू कॉड़ेट्स जो हम वर्टीब्रेटा पड़ते हैं वह भी तो अब्विसली इनहीं से ही तो क्या हुए इवाल्व होकर के फॉर्म हुए हैं तो यह फ्रेंट्स थ्री पॉइंट्स जो क्या कहते हैं इस आधी में सिगनिफिकेंस इंपोर्टेंस अफ दी प्रोटो कॉर्डिट्स ओके फ्रेंट्स कभी-कभी एग्जाम्स में पुछ लिया जाता है एक वह बहुत ऐसी था जस्ट्री पॉइंट्स है हमें याद रखने एंड एट्स इट ओके